देश में इस समय लोकसभा चुनाव को लेकर बिसात बिछ चुकी है। बीजेपी ने अपने लोकसभा उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। राजस्थान में भी 15 सीटों पर बीजेपी ने अपने प्रत्याशियों की घोषणा कर दी है, लेकिन इन 15 सीटों में से एक सीट ऐसी है जहां पर नाम की घोषणा होने के साथ ही अब विरोध के स्वर हैं वह मुखर होने लगे हैं। और ये सीट है बीजेपी का गढ़ कही जाने वाली, या फिर यूं कहें कि कस्वां परिवार की ये सीट, जिससे Rahul Kaswan का टिकट काटते हुए बीजेपी ने पैरा ओलंपिक में देश का नाम रोशन करने वाले देवेंद्र झाझड़िया पर भरोसा जताया है। जी हां, हम बात कर रहे हैं Churu लोकसभा सीट की। आपको बता दें कि Rahul Kaswan पिछले दो बार से इस सीट से सांसद के रूप में जीत चुके हैं। 2014 में जहां उन्होंने जीत हासिल करते हुए सबसे कम उम्र का सांसद बनने का तमगा हासिल किया था, तो वहीं 2019 में भी Rahul Kaswan ने बीजेपी के लिए यहां से जीत हासिल की। Rahul Kaswan का जन्म 1977 में हुआ था, या यूं कहें कि Rahul Kaswan के जन्म के साथ ही कस्वां जो परिवार है वह राजनीति में उतर गया था। Rahul Kaswan के दादा दीपचंद कस्वां विधानसभा चुनाव यहां से लड़ चुके हैं। इसके साथ ही उन्होंने विधानसभा सीट पर निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में जीत भी हासिल की थी। इसके साथ ही 1999 से लेके 2019 तक लगातार कस्वां परिवार इस सीट से जीतता हुआ आ रहा है। आपको बता दें कि Rahul Kaswan के पिता 1999, 2004 और 2009 में इस सीट से जीत हासिल कर चुके हैं और Rahul Kaswan के पिता राम सिंह कस्वां के बाद बीजेपी ने Rahul Kaswan पर अपना भरोसा जताया। लेकिन अब जैसे ही राजस्थान की Churu सीट से Rahul Kaswan का टिकट कटा है, उसके बाद से ही Churu में बगावत के स्वर हैं वह थोड़े मुखर होने लगे हैं। आपको बता दें कि Rahul Kaswan जो कि दो बार इस सीट से जीत हासिल कर चुके हैं, जब बीते दिन बीजेपी ने अपने प्रत्याशियों की यहां पर घोषणा की थी, उसके बाद से ही Rahul Kaswan ने चुप्पी साध रखी थी। लेकिन अब सोशल मीडिया पर उनका एक ट्वीट है वो काफी वायरल हो रहा है। Rahul Kaswan ने अपने समर्थकों से अपील की है कि शांति बनाए रखिए, बहुत जल्द आपके बीच में फिर से लौटूंगा। इस सोशल मीडिया ट्वीट के बाद एक बार फिर से राजनीतिक गलियारों में दल बदल के स्वर हैं वह तेज होने लगे हैं। अब कयास ये लगाए जा रहे हैं कि कहीं रा-, जो Rahul Kaswan हैं वह कांग्रेस का दामन तो नहीं थामेंगे, क्योंकि दो जो कार्यकाल Rahul Kaswan के रहे हैं वह बहुत अच्छे रहे हैं। आलाकमान से उनकी नजदीकियां रही है, लोगों में उनका प्रेम रहा है, इसके साथ ही जमीन पर उनकी पकड़ भी रही है।
Rahul Kaswan की अगर बात की जाए तो इनका जो राजनीतिक परिवार है, क्योंकि राजनीतिक परिवार इसलिए कहेंगे कि उनके दादा, उनके पिता, उनकी मां सभी राजनीति से जुड़े हुए रहे हैं। Rahul Kaswan की जो मां है कमला कस्वां, वो अभी 2008 में यहां से विधानसभा चुनाव जीत चुकी है। तो ऐसे में 1980 से लेकर और 2019 तक के चुनावों में कस्वां परिवार का दबदबा Churu सीट से नजर आया था। ऐसे में बीजेपी के द्वारा Rahul Kaswan की जो टिकट काटी गई है, उस टिकट कटने के बाद अब कस्वां परिवार ही नहीं, साथ ही Churu के लोगों में भी भारी आक्रोश है। एक नजर में अगर कुछ इस तरीके से देखा जाए कि जब राजेंद्र राठौड़ को Churu विधानसभा सीट से चुनाव लड़वाया गया था 2023 के विधानसभा चुनाव में, तो राजेंद्र राठौड़ की हार के बाद राजेंद्र राठौड़ के समर्थकों ने Rahul Kaswan को जयचंद की उपाधि दी थी। इसके साथ ही राजेंद्र राठौड़ की हार की बड़ी वजह भी Rahul Kaswan को बताया गया था। ऐसे में आला कमान को, जो आला कमान के गुस्से का सामना शायद Rahul Kaswan को करना पड़ा है, क्योंकि राजेंद्र राठौड़ की जो पकड़ है, उनका जो कद है, उनकी जो छवि है, वह न सिर्फ राजस्थान में बल्कि दिल्ली और आला कमान में भी काफी ऊंचे दर्जे पर है। ऐसे में अब कयास ये भी लगाए जा रहे हैं कि क्या राजेंद्र राठौड़ के कहने पर Rahul Kaswan का टिकट कटा है, या फिर देवेंद्र झाझड़िया, जिन्होंने पैरा ओलंपिक में देश का नाम रोशन किया है, राजस्थान का सर गौरव से ऊंचा किया है, क्या एक युवा किसान के बेटे और खिलाड़ी पर बीजेपी ने भरोसा जताते हुए Rahul Kaswan का टिकट काटा है? बहुत से ऐसे सवाल हैं जिनका जवाब न सिर्फ Churu की जनता, इसके साथ ही पूरे राजस्थान की जनता जानना चाहती है, क्योंकि जिन 15 नामों की घोषणा हुई है उन 15 नामों में से 5 लोगों के टिकट कटे हैं, लेकिन इन 5 में सबसे ज्यादा जो चर्चा का विषय है वह Rahul Kaswan का टिकट है। ऐसे में अब जो राजनीतिक सूत्र हैं उनकी अगर माने तो कांग्रेस लगातार Rahul Kaswan से संपर्क साधने में जुट गई है और जिस हिसाब से Rahul Kaswan ने सोशल मीडिया पर जो अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त की है, उससे ये लगता है कि क्या Rahul Kaswan Congress का हाथ थामेंगे। उनकी जो परिवार है 40 सालों से जिसने बीजेपी का हाथ पकड़कर राजनीति की सीढ़ियां चढ़ी हैं, क्या अब वो बीजेपी का दामन छोड़ते हुए कांग्रेस का हाथ थामेंगे? ये देखने वाला विषय होगा। और आने वाले जो Lok Sabha chunav है उसमें Rahul Kaswan की टिकट काटना बीजेपी को कहां तक भारी पड़ सकता है, ये भी अब देखने वाला विषय होगा। आप देख रहे हैं the Nagari media, मैं हूं ललित वर्मा।